हरे कृष्णा। श्रीमद् भगवद गीता यथारूप, अध्याय दो, श्लोक संख्या बयालीस और तैतालीस। यामिमां पुष्पितां वाचं प्रवदन्ति अविपश्चित वेदवाद रता पार्था नान्यत् अस्तीति वादिना। कामत्मान स्वर्ग परा जन्म कर्म फल प्रदान क्रिया विशेषा बहुलाम भोगैश्वर्य गतिम प्रति। अज्ञानी मनुष्य वेदों के उन अलंकारिक शब्दों के प्रति अत्यधिक आसक्त रहते हैं, जो स्वर्ग की प्राप्ति, अच्छे जन्म, शक्ति इत्यादि के लिए विविध सकाम कर्म करने की संस्तुति करते हैं। इंद्रिय तृप्ति तथा ऐश्वर्यमय जीवन की अभिलाषा के कारण वे कहते हैं कि इससे बढ़कर और कुछ नहीं है। इस श्लोक में पहली बार भगवान कृष्ण वेदों की चर्चा कर रहे हैं। पिछले श्लोकों में, विशेषतः बत्तीसवें श्लोक में इसी अध्याय के, भगवान कृष्ण ने अर्जुन को प्रेरणा दी कि अगर तुम युद्ध करो और युद्ध में अगर पराजित हो गए, मारे गए, तो स्वर्ग प्राप्त करोगे। लेकिन इस बयालीसवें और तैंतालीसवें श्लोक में आकर भगवान कृष्ण यहाँ पर स्वर्ग के सुखों को भर्सना कर रहे हैं। तो एक तरह से भगवान कृष्ण इस श्लोक में हमें बता रहे हैं कि कर्म कांड को गंभीरता से नहीं लिया जाना चाहिए। कर्म कांड है क्या? चार पुरुषार्थ हैं, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष। तो धर्म यानी कि जब ये कर्म कांड की विधि का पालन किया जाए, जिसमें अनेक प्रकार के यज्ञ, अनुष्ठान, उपासनाएँ जो प्राय देवी देवताओं को लक्ष्य बनाकर की जाती हैं, उन्हें प्रसन्न करने के लिए, तो जब देवी देवता प्रसन्न होते हैं तो ये भगवान के द्वारा बनाया गया विधान है, वो भगवान के प्रतिनिधि हैं, अनेक विभागों के अध्यक्ष हैं इस ब्रह्मांड के कार्यभार के, तो वो हमें अर्थ प्रदान करते हैं। तो जब धर्म का पालन किया जाता है तो अर्थ आता है। तो अर्थ से हम क्या सिद्ध करते हैं? अर्थ का उपयोग करते हैं काम के लिए, यानी भौतिक इच्छाओं को पूरा करने के लिए।
और भौतिक इच्छाओं का स्वभाव ऐसा है कि भौतिक जो सुख है, वो सुख नहीं, वो अंततः दुख बन जाता है। तो जो भौतिक इच्छाएँ हैं, काम जो है, वो हमें कुंठित कर देता है। वो हमें हमारे जीवन की वास्तविक समस्याओं का हल देता नहीं, जैसे कि जन्म, मृत्यु, वृद्धावस्था, रोग, मन और शरीर के दुख, दूसरे जीवों के द्वारा दिए गए दुख, प्राकृतिक आपदाओं के द्वारा दिए गए दुख। तो हमारी भौतिक इच्छाओं की पूर्ति कभी संतुष्ट नहीं हो पाती, क्योंकि ये जो कुंठा है हृदय में, ये कभी समाप्त नहीं होगी। क्योंकि जब तक हम जीवन की वास्तविक समस्याओं का समाधान ना ढूंढें, ये मन शांत नहीं हो सकता। तो धर्म का पालन करके अर्थ पाया, अर्थ से काम को पूरा किया, अब काम कुंठित होगा तो अब हम मोक्ष की ओर प्रगति करेंगे। तो कर्म कांड एक प्रकार से जीवन के लक्ष्य को प्राप्त करने का अप्रत्यक्ष और लंबा रास्ता है। इसीलिए यहाँ पर कर्मकांड के विरोध में भगवान प्रस्तुत कर रहे हैं कि किसी व्यक्ति को इन वेदों की जो कविता में भाषा है उसमें फंसना नहीं चाहिए। तो भगवान को पाने का सीधा रास्ता दिया गया है और वो है भक्ति के द्वारा। तो भक्ति के माध्यम से हम प्रत्यक्ष भगवान के साथ संबंध स्थापित कर सकते हैं और अपने जीवन का बहुमूल्य समय बचा सकते हैं और कम समय में ही जीवन के इस लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हैं। अन्यथा हमें कर्मकांड के माध्यम से अगर हम जाएं तो ये कई जन्मों का सफ़र हो सकता है। विशेषतः जब आप इस उद्देश्य से धर्म का पालन कर रहे हैं कि मुझे अर्थ प्राप्त हो और अर्थ भौतिक इच्छाओं की पूर्ति के लिए चाहिए, तो ये एक तरह से ना ख़त्म होने वाला सिलसिला है। ये आसक्ति इतनी जल्दी से जाने वाली नहीं। और फिर इस कलयुग के अंदर कर्मकांड की विधि का जो पालन भी है वो सही तरीके से किया ही नहीं जा सकता, क्योंकि कर्मकांड को करवाने के लिए जो ब्राह्मण, पुरोहित आदि की आवश्यकता है वो भी आज इस कलयुग में शुद्ध अवस्था में नहीं प्राप्त किए जाते। इसीलिए तो चैतन्य महाप्रभु ने कहा, हरिर नाम हरिर नाम हरिर नाम एव केवलम कलो नास्तेव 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 गतिरन्यथा, कि इस कलयुग में एक ही तरीका है और वो है हरि का नाम, हरि का नाम, हरि का नाम। इसलिए भागवतम में भी कहा गया, कलेर दोष निधि राजन, कलयुग में अनेक दोष हैं, अनेक कमियां हैं, तो ना ब्राह्मण पूरे मिलेंगे, ना पुरोहित ठीक से मिलेंगे, ना मंत्रोच्चारण ठीक से होगा, तो ये सब कमियां हैं। एको अस्ति महान गुण, एक महान गुण भी, और वो क्या? कीर्तनाद एव कृष्णस्य, परम भगवान कृष्ण का गुणगान किया जा सकता है, मुक्त संग, और वो हमें मुक्ति प्रदान कर सकता है। तो इस प्रकार से जो कर्म कांड है वो हमारी भौतिक इच्छाओं को पूरा करता है कि आप इतने दिन व्रत रखें, ये सुविधा पा लें, ये यज्ञ करें, ये सुविधा प्राप्त कर लें, इस इस प्रकार से उपवास करें, ये करें, भौतिक इच्छाओं के साथ। और प्राय ये देवताओं के साथ संबंध स्थापित किया जाता है इन इच्छाओं को पूरा करने के लिए। तो भगवान हमें ज़्यादा समय इस दुखालय संसार में नहीं रखना चाहते और वो चाहते हैं कि हम जल्दी उनके पास पहुँचें, इसीलिए यहाँ पर कर्म कांड की भर्त्सना की जा रही है।